झारखंड के सियासी आसमान पर मंडरा रहे बादल के बीच हेमंत सोरेन सरकार ने बीजेपी को एक जोर का झटका दिया है। सोरेन ने ठान लिया है कि तू डाल डाल तो मैं पात पात। मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति कहें या मजबूरी, सोरेन सरकार ने एक के बाद एक कई निर्णय लिए हैं, जो ये दर्शाता है कि सोरेन ने अब गेंद केंद्र सरकार के पाले में डाल दी है। सोरेन कैबिनेट ने जो प्रस्ताव पास किया है उसके मुताबिक 1932 के खतियान में जिनके नाम हैं वही झारखंड के मूल निवासी माने जाएंगे और उन्हीं को आरक्षण मिलेगा। लेकिन 1932 ही क्यों और इसमें क्या है पेंच, क्यों ऐसे ही एक फैसले से झारखंड में हिंसा भड़क उठी थी और क्यों सोरेन का ये फैसला बीजेपी को बैकफुट पर डाल रहा है। नमस्कार, मैं उपेंद्र कुमार। सियासत में आज बात साल 1932 के खतियान की, जिसे सोरेन का मास्टर स्ट्रोक कहा जा रहा है। दरअसल साल 1932 में तब की अंग्रेजी हुकूमत ने ज़मीनों के सर्वे सेटलमेंट कराए थे और वहां के निवासियों के बीच खतियान बांटे थे। अब उसी को आधार बनाकर सोरेन सरकार ने राज्य के निवासियों के लिए स्थानीयता तय करने का फार्मूला प्रस्तावित किया है। इस फार्मूले के तहत उन्हीं लोगों को झारखंड का स्थानीय निवासी माना जाएगा जिनके पूर्वजों के नाम साल 1932 या उससे पहले के खतियान में हैं। झारखंड में 1932 के खतियान को स्थानीयता का आधार बनाने की मांग यहाँ के लोग झारखंड गठन के बाद से ही करते रहे हैं। यहाँ के आदिवासी और मूलवासी हमेशा से कहते रहे हैं कि झारखंड में बाहर से आकर बसे लोगों ने यहाँ के स्थानीय बाशिंदों के अधिकारों का अतिक्रमण किया है, उनका शोषण किया है, लिहाजा यहाँ के स्थानीय नीति 1932 के खतियान के आधार पर बनाई जानी चाहिए। हालांकि सोरेन इकलौते नहीं हैं जिन्होंने स्थानीयता का मानक तय करने के लिए 1932 के खतियान का सहारा लिया है। इनसे पहले Babulal Marandi के नेतृत्व वाली सरकार ने भी साल 2002 में डोमिसाइल पॉलिसी घोषित की थी। इसके तहत भी 1932 के सर्वे सेटलमेंट को स्थानीयता का आधार माना गया था, जिसके बाद हिंसा भड़क गई थी और हिंसा में छह लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। तब उनके मंत्रिमंडल के कुछ सदस्यों ने ही Babulal Marandi का विरोध किया था और उसके बाद Babulal Marandi को मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी पड़ी थी। इसके खिलाफ एक जनहित याचिका भी डाली गई थी, जिसकी सुनवाई करते हुए Jharkhand High Court के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश justice V K Gupta, justice Gurusharan Sharma, justice S J Mukhopadhyay, justice L Oraon और जस्टिस एम वाई इकबाल की खंडपीठ ने सरकार के उस निर्णय पर तत्काल रोक लगा दी थी। उसके बाद राज्य में कई सरकारें बनी, लेकिन किसी सरकार ने 1932 को आधार बनाकर स्थानीयता की नीति नहीं बनाई। अब जब सोरेन इसे लेकर आए हैं तो इसमें अड़चने भी कई हैं। ये ज़रूर है कि सोरेन ने अब गेंद केंद्र सरकार के पाले में डाल दी है, क्योंकि ये तब तक अस्तित्व में नहीं आ सकता है जब तक ये संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल नहीं हो जाता है, और इसे संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल कराना केंद्र सरकार के अधीन है। ऐसे में यहाँ सोरेन ने बढ़त बना ली है।
सोरेन के इस फैसले ने बीजेपी को बैकफुट पर ला दिया है, क्योंकि इसके बाद दो सवाल उठते हैं। अगर सोरेन उसे नौवीं अनुसूची में शामिल कराने में सफल हो जाते हैं तो इसे किसी अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकेगी और वो आने वाले चुनाव में घूम घूम कर बताएंगे कि हमने झारखंडियों को वो अधिकार दिलाया जिसके लिए वो दशकों से संघर्ष कर रहे थे। दूसरा ये कि अगर सोरेन इसमें फेल होते हैं तो भी वो घूम घूम कर जनता के बीच बताएंगे कि हमने तो विधानसभा से पारित कर केंद्र सरकार को भेज दिया था, अब केंद्र सरकार ही झारखंडियों के हित में काम करने के लिए तैयार नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं। ऐसे में अब बीजेपी दुविधा में है कि करे तो क्या करे। लेकिन सवाल एक और है, क्योंकि 1932 के सर्वे सेटलमेंट को आधार बनाने की अपनी उलझनें भी हैं। झारखंड के कई इलाकों में ज़मीनों का सर्वे अलग-अलग सालों में हुआ है। कुछ सर्वे तो 1970 के दशकों में भी हुए हैं। ऐसे में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाने के निर्णय के साथ ही सरकार को यह ख्याल भी रखना होगा कि यहाँ सदियों से रह रहा कोई परिवार इस आधार पर मिलने वाले लाभ से वंचित न रह जाए। और तो और कई आदिवासी परिवारों के पास भी खतियान नहीं है। ऐसे में इसको लेकर सरकार का क्या रुख रहेगा, क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा ने भी इसका विरोध किया है और कहा है कि 1932 के सर्वे सेटलमेंट को अगर आधार माना जाएगा तो कोल्हान के क्षेत्र के लोग जो अपना घर बार छोड़कर पीढ़ियों से रह रहे हैं और यहाँ के निवासी हो गए हैं, उन्हें उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में खाता खतियान दे दिया गया है, फिर वो इसमें वंचित हो जाएंगे। हालांकि कैबिनेट में जो प्रस्ताव पास हुआ है उसके मुताबिक ज़मीन न होने के कारण जिनके नाम 1932 के खतियान में दर्ज नहीं होंगे, उन्हें ग्राम सभाओं की पहचान के आधार पर डोमिसाइल माना जाएगा। हालांकि ये तो साफ है कि 1932 को आधार बनाकर हेमंत सोरेन ने बड़ा सियासी दांव खेला है। अगर इस मुद्दे पर उनकी नीयत साफ है तो फिर क्रांतिकारी कदम है, अगर नहीं तो फिर इस कारण डेमोग्राफी से उपजी राजनीतिक ज़मीन में बहुत सारी दरारें भी दिख सकती हैं, जो सोरेन के साथ-साथ सरकार पर भी असर डालेंगी।